हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Infinix Note 12 Pro 5G में और Infinix zero 5G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से, तो इन्फिनिक्स नोट में है 6.7 इंच, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और इन्फिनिक्स ज़ीरो में है 6.78 इंच की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है और आपको इन्फिनिक्स में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश मिलता है और इन्फिनिक्स नोट में है 60 हर्ट्ज़ का। अब बात करते हैं दोनों के एक मेन पार्ट की, यानी कि प्रोसेसर की। तो इन्फिनिक्स नोट में है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 810 का, सीपीयू है two point four gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट, जीपीयू है जी सत्तावन का। इन्फिनिक्स ज़ीरो का है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 900 का, सीपीयू है two point four gigahertz octa core और सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट। प्रोसेसिंग क्वालिटी में इन्फिनिक्स ज़ीरो बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की, तो दोनों का है ट्रिपल। इन्फिनिक्स नोट का है मेन कैमरा 108 का और इन्फिनिक्स ज़ीरो का है मेन कैमरा 48 का। फ्रंट कैमरा दोनों का सेम है, सोलह मेगापिक्सल का मिल जाता है। कैमरा दोनों का ठीक ठाक है, इन्फिनिक्स ज़ीरो का बेस्ट है फिर भी। बैटरी दोनों में है पाँच हज़ार एम एच की, दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर दोनों का सेम है थर्टी थ्री वाट, दोनों में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिलता है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाता है। दोनों में ट्रिपल सिम नहीं मिलती। दोनों की है वारंटी एक साल की। कनेक्टिविटी है दोनों में फाइव जी की। रैम सेम है आठ जी बी की दोनों में। मेमोरी सेम एक सौ अट्ठाईस जी बी की, जो कि सही है। और इन्फिनिक्स नोट में एंड्रॉइड ट्वेल्व है, इन्फिनिक्स ज़ीरो में एंड्रॉइड इलेवन। प्राइस की बात करते हैं, इन्फिनिक्स नोट का है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, इन्फिनिक्स ज़ीरो का भी सेम है, ये इसका सेल प्राइस है। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपको गेमिंग के लिए फ़ोन लेना है तो आप इन्फिनिक्स ज़ीरो के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है। बाकी आप Infinix Note twelve pro five G smartphone मत लेना, क्योंकि इसका जो कैमरे की क्वालिटी है वो बेकार।